हेलो फ्रेंड्स, आज का पहला क्वेश्चन लिए चलता हूं। क्वेश्चन नंबर 25 पे है, they are waiting for her since morning. दोस्तों ये जो सिंस मॉर्निंग है ना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है जो आपको ध्यान में रखना है। क्यों? सिंस मॉर्निंग यानी कि आपको समझना है मॉर्निंग से ऐसा हो रहा है। जहां भी टाइम के साथ से लगकर कंटिन्यूअस बनता है वो कंटिन्यूअस नहीं होकर परफेक्ट कंटिन्यूअस बन जाता है। सो, अगर मैं इसे परफेक्ट कंटिन्यूअस देखता हूं तो मैं देखता हूं हैव बीन वेटिंग आएगा। वो वेट कर रहे हैं मॉर्निंग से, उसका, उस लड़की का, फॉर हर। क्या ये बात समझ आ रही है? तो इंपॉर्टेंट ये है दोस्तों कि टाइम के साथ अगर सिंस या फॉर आ जाता है उस स्टेटमेंट पे ज्यादा ध्यान देना है हमें। They have been waiting for her since morning, यानी 25 का आंसर हो जाएगा ए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, 26 की तरफ चलते हैं। ही आस्क्ड मी, उससे मुझसे पूछा। आज आ गया है दोस्तों, याद रखना ये डायरेक्ट का इनडायरेक्ट सेंटेंस बना हुआ है। डायरेक्ट स्पीच इनडायरेक्ट स्पीच पढ़ा होगा आप लोगों ने। If I can help him to lift the box, क्या मैं उसकी मदद कर सकता हूं, ऐसा उसने मुझसे पूछा। उसने मुझसे मदद मांगी कि भैया इस बॉक्स को उठाने में मेरी मदद कर सकते हो क्या। इंपॉर्टेंट ये है कि अगर आज आ गया है तो अब आगे वाले सेंटेंस में प्रेजेंट आ ही नहीं सकता है, विल या मे आने की कोई संभावना ही नहीं है, केवल और केवल पास्ट का सेंटेंस बनेगा। ये जरूर ध्यान रखें, पास्ट का सेंटेंस बनेगा। यानी कि ही आस्क्ड मी, उससे मुझसे पूछा, if I could help him to lift the box. क्या ये बात समझ आ रही है? हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Digital Tyari चैनल पे। मैं श्रेयांश कोठारी लेके आया हूं दोस्तों objective general english, बहुत ही प्यारी किताब, बहुत ही सॉलिड दमदार किताब, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सीधा काम आने वाली किताब। एक बहुत अच्छी लाइन लिखी दोस्तों, our aspirations are our possibilities. ये बहुत ही बड़ी बात लिखी है दोस्तों, हमारे एस्पिरेशंस, एस्पिरेशंस क्या होते हैं दोस्तों? वो जो सपने हैं, वो जो सपने हैं, वो जो हमें पूरे करने हैं, जो हमने खुली आंखों से देखे हैं, जो हमारे एम्बिशंस हैं, जो हमारे गोल्स हैं, जो हमें पूरे करने हैं, उन्हें एस्पिरेशंस कहते हैं। हम एस्पायर करते हैं, हमें उसके तरफ जाना होता है, और हम उनको पाने के लिए तो हमने, हम, हमें एस्पिरेंट्स कहलाते हैं। सो हम एस्पिरेंट्स हो गए, हम एस्पायर करते हैं अपने एस्पिरेशन के प्रति, यानी कि वह लक्ष्य जो मुझे हासिल करना है। और दोस्तों वही लक्ष्य, वही स्वप्न, वही सपना जो है वो पूरा करना है, वही मेरी पॉसिबिलिटीज है। मैं जब तक मैं जब तक सपना नहीं देखूंगा तो उसे पूरा करने के लिए काम क्या करूंगा। मेरी संभावना वहीं से शुरू होती है जहां मेरा सपना हो सकता है। आपको ध्यान हो दोस्तों, वॉल्ट डिज्नी ने भी एक बार कहा था, if you can dream it you can do it. अगर आप उसका सपना देख सकते हो तो आप उसे पूरा भी कर सकते हो। वही एस्पिरेशन जो है आपकी संभावनाएं बनता है। अगर एस्पिरेशन नहीं होगी तो फिर हम जहां बैठे हैं वहीं रह जाएंगे। सो, संभावना ढूंढिए, तैयारी करिए और अपने लक्ष्य को हासिल करिए। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। आज की मिठाई क्या आपने खाई? आज का अंग्रेजी वर्ड दोस्तों C L O D, clod. बहुत सारे लोगों के लिए नया वर्ड होगा clod. C L O D, clod का मतलब है अ कॉम्पैक्ट मास, एक तरह का लट्ठा या गट्ठा, कोई एक साथ एक चीज बनी हुई, उसे कहते हैं C L O D, clod. A clod of mud caught him on the shoulder, मतलब उसके कंधे पर एक मड, मड यानी मिट्टी का थक्का जम गया था, थक्का भी कह सकते हैं, एक साथ एक सम्मिलित हुआ, क्लंप की कहा जाता है। चंक, चंक के वर्ड सुना होगा आपने, बॉल भी कहते हैं। इनफॉर्मली क्लॉड किसे कहा जाता है? एन ऑकवर्ड स्टूपिड पर्सन, एक ऐसा ही बेहुदा बेकार इंसान, बद, मतलब जो समझदार नहीं है, बेवकूफ है, ऐसे इंसान को भी क्लॉड कहा जाता है, जो बेवकूफ है, इनफॉर्मली कहा जाता है। आपको पता है क्या करना है दोस्तों, इन सेंटेंसेस को कमेंट बॉक्स में बनाना है, इन वर्ड से सेंटेंस बनाने, कमेंट बॉक्स में लिखने। हम आगे बढ़े दोस्तों क्वेश्चन नंबर 27 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 27 कहता है दिस टाइम, इस बार जो है ना, माय ब्रदर इज कमिंग, मेरा भाई आ रहा है, टू इंडिया, भारत आ रहा है, फॉर एन एक्सटेंडिंग स्टे। क्या होता है एक्सटेंडेड स्टे? एक्सटेंसिव का मतलब होता है बहुत ज्यादा गहराई वाला, एक्सटेंशन तो अपने आप में आगे चीज को बढ़ा देना। एक्सटेंडेड एक एडजेक्टिव है, मैंने इसको कैसे फाइनल किया, चूंकि ये एडजेक्टिव है, ये इस स्टे के साथ लगेगा, यानी लंबे छुट्टियों के लिए आ रहा है, जितना रेगुलर रुकता है उससे ज्यादा छुट्टियों के लिए आ रहा है, एक्सटेंडेड स्टे। क्वेश्चन नंबर 28 कह रहा है the man who will score the maximum points, वह व्यक्ति जो सबसे ज्यादा स्कोर करेगा, विल कैरी द ट्रॉफी, वही ट्रॉफी करेगा। तो स्कोर द मैक्सिमम पॉइंट्स, यहां पे मुझे तो कोई गड़बड़ नहीं लगती है। बेटर अगर मुझे करना है, इंप्रूवमेंट अगर मुझे करना है, तो दोस्तों ये होगा, ये सही आंसर है। हु स्कोर्स द, करेगा नहीं बोलते कभी भी, आपको ध्यान हो तो हम हमेशा ये बोलते हैं कि कंडीशनल सेंटेंसेस में, कंडीशनल वाले पार्ट में फ्यूचर का प्रयोग ना करें। तो हम ये कहते हैं the man who scores the maximum points he will carry the trophy, right. चलिए साहब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 29 की तरफ। As soon as our plan is approved, जैसे ही हमारा प्लान अप्रूव हो जाता है, I shall favour its adoption, मैं फेवर करूंगा उसका अडॉप्शन, उस प्लान को अपना लिया जाए, गोद ले लिया जाए, लागू कर दिया जाए। तो मुझे लगता है इसमें तो कोई मतलब इंप्रूवमेंट ही नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि दोस्तों इट्स जो लिखा है ना, उसका इट्स अडॉप्शन, कोई कॉमा वॉमा लगाने की जरूरत नहीं है। आपको याद होगा।
इसका मतलब क्या होता है दोस्तों? इसका मतलब होता है इट इज, यह है, it is, it is good, it's good, ये वाला इट्स लगेगा, ये नहीं लगेगा। ये एक तरह का यूं समझ लीजिए पॉजेसिव केस है, इट्स जो है पॉजेसिव केस है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्टी की तरफ ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी कह रहा है our team is likely to lose, हमारी टीम हारने वाली है, हम लग रहा है कि हमारी टीम हार जाएगी, अनलेस अगर नहीं all member learn to cooperate with one one other. क्या होता है पता नहीं, अजीब सा है। वन अदर तो नहीं होगा, वन अनदर होगा। दो के लिए हम ईच अदर का प्रयोग करते हैं और दो से ज्यादा है क्योंकि यहां पे एक टीम की बात हो रही है, मेंबर्स की बात हो रही है, तो उसके लिए वन अनदर, एक दूसरे के साथ अगर हमने कॉपरेट नहीं किया हम हार जाएंगे, हमारे हारने की संभावना है, ऐसा ये स्टेटमेंट कह रहा है। तो हमने स्टेटमेंट का मीनिंग समझा, आशय समझा, एक नया लेसन सीखा और आंसर भी आ गया। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन क्या कह रहा है, जरा ध्यान से देखें हम। Question number thirty one, the boy which came. अब बताओ जरा बॉय के लिए विच कौन लगाता है? बॉय तो इंसान है, इंसानों के लिए हु लगाता है। हमें यह ध्यान रखना है इंसानों के लिए हु लगता है और नॉन लिविंग के लिए हमें या नॉन पर्सन के लिए हमें विच का प्रयोग करना है। नॉन लिविंग नहीं कह सकते, नॉन पर्सन, गैर इंसानों के लिए यानी कि जानवरों के लिए भी आप विच का ही प्रयोग करते हैं। The boy who came to see me, जो मुझे देखने आया था, दिस मॉर्निंग यानी आज सुबह, हैड कम फ्रॉम आगरा, वह आगरा से आया था। आखिरी क्वेश्चन दोस्तों आज का, I gave him the little money I could spare then, मैं वो वाला पैसा जो मैं स्पेयर कर पाया वो दे पाया। मुझे लगता है नो एरर है। हमें यहाँ पे little a little the little का मीनिंग समझना है। लिटिल यानी बहुत ही कम और अ लिटिल यानी कम लेकिन पॉजिटिव, कम यानी पर्याप्त, कम होते हुए भी सफिशिएंट है। द लिटिल मतलब थोड़ा सा लेकिन कंप्लीट। अब ध्यान से देखेगा, I gave him the little, थोड़ा सा लेकिन कंप्लीट, वह सारा पैसा जो उस समय मैं स्पेयर कर पाया, जो मैं अलग से छोड़ पाया, वो सारा के सारा पैसा मैंने दे दिया। I gave him the little money. क्या ये बात समझ आ रही है? तो दोस्तों यहां समाप्त होती है आज की क्लास, आज का वीडियो। और दोस्तों बहुत अच्छे वीडियोस बना रखे हैं पहले भी, अगर वो अभी तक नहीं देखे तो आज देखिए, जरूर देखिए, पहले उनको देखिए फिर ये वीडियो देखिए, मजा ही आ जाएगा। शानदार तरीके से प्रयास कर रहा है आपका प्यारा चैनल Digital tyari कि अंग्रेजी को और बेहतर कैसे किया जाए। एक एक वीडियो दोस्तों आराम से देखिए, डाउट आए तो कमेंट बॉक्स में टाइप करिए। एक एक चीज को हम सॉलिड करवा रहे हैं क्योंकि किताब ही अपने आप में सॉलिड है। चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। Thank you and take.
Please like, share, subscribe, Digital Tyari.